Hello everyone, welcome to our cooking channel cook with kaurd. कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गर्मियों के मौसम के लिए ख़ास refreshing जूस। आज हम बनाएंगे watermelon juice और ये वाला जूस है, इसको आप बहुत ही इजीली घर पर बना सकते हैं। ये healthy भी है और साथ ही साथ आपको बहुत रिफ़्रेश भी करेगा। तो जूस बनाने के लिए मैंने सबसे पहले दो कटोरी है जो watermelon क्यूब्स ले लिए हैं, तरबूज का छिलका उतार कर उसको ऐसे टुकड़ों में काट लिया और इसके जितने भी बीज हैं वो सारे मैंने निकाल दिए हैं। आप चाहें तो बीज रख सकते हैं, बाद में आप छलनी से उसको छान सकते हैं। तो अभी हमने ये जो दो कटोरी कटा हुआ तरबूज लिया है, इसको हम एक ब्लेंडिंग जार में डाल लेंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी। आप चीनी ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन तरबूज बहुत ही मीठा है तो मैं सिर्फ एक चम्मच चीनी इसमें ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ एक चम्मच हम डालेंगे इसमें नींबू का रस, जो इसको बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। और थोड़े से हम डालेंगे आठ से दस मैं इसमें डाल रही हूँ पुदीने के फ्रेश पत्ते, धोकर इनको हमने ये भी इसी में डाल दिया। और अब दो चुटकी हम इसमें डालेंगे पिसी हुई काली मिर्च, जो हाजमे के लिए बहुत अच्छी है। और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे काला नमक, ये भी हाजमे के लिए बहुत ही अच्छा है और जूस को बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। इसके बाद हम इसको एक बार अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। मैंने इसमें पानी है जो बिल्कुल नहीं डाला। तो ये देखिए मैंने इसको है जो अच्छी तरह से ब्लेंड कर ली है। और ये देखिए हमारा watermelon juice है जो tarbooj ka juice वो बनकर तैयार है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और आप साथ ही साथ इसको बनाकर फ्रेश है जो सर्व कर सकते हैं। तो अभी हमने इसको ग्लासों में सर्व कर दिया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, मैंने इसमें पानी नहीं डाला। और क्योंकि हमने इसके बीज निकाल दिए थे इसलिए मैंने इसको है जो छलनी से नहीं छाना। अगर आप बीज साथ में रखते हैं तो आपको इसको छलनी से छानना पड़ेगा। और एक एक मैंने इसमें आइस क्यूब डाल दिया, आप चाहें तो ज़्यादा आइस क्यूब्स भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही healthy और refreshing जो watermelon juice है वो बनकर बिल्कुल रेडी है। तो आप भी गर्मियों में ये वाला जूस है जो घर पर बनाइए और इसे इंजॉय कीजिए। जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day friends.